हेलो दोस्तों, सभी छात्रों का स्वागत है ABC coaching यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में कक्षा 12 का ज्योग्राफी का मॉडल सेट दो का Solution देखने वाले हैं, यानी आंसर देखने वाले हैं, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों आपने अभी तक मॉडल पेपर को डाउनलोड नहीं किया है तो जैकबोर्ड की ऑफिशियल साइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो Teligram चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से भी आप मॉडल पेपर को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में जो है ट्वेल्थ क्लास का ज्योग्राफी यानी कि भूगोल का जो है मॉडल सेट दो का आंसर देखने वाले हैं, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे और दोस्तों जितने भी आंसर आप लोगों को बताने वाले हैं तो आप इसको अच्छी तरह से अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, नहीं तो मॉडल पेपर में आप टिक लगा लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि आगे क्वेश्चन क्या क्या कह रहे हैं उसको हम पूरी डिटेल के साथ आप लोगों को बताने वाले आंसर आंसर बताने वाले हैं। आप इसको अच्छी तरह से जो है टिक लगा लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव दिया गया है, जिसमें पहला क्वेश्चन कह रहा है कि किसने जो है संभववाद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ग्रिफिथ टेलर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक अधात्विक, जरा ध्यान दीजिएगा, अधात्विक खनिज है। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, चूना पत्थर, ठीक है। इसको अच्छी तरह से अपने कॉपी में नोट करते जाइएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यूरोप। अब यहाँ पे दोस्तों जरा ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे यदि कह दे कि किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि के दर से जो है उच्चतम है, यानी कि उच्चतम है, सबसे अधिक है, तब आपको आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अफ्रीका, जो कि सर्वाधिक जो है जनसंख्या वृद्धि वाला देश है, महाद्वीप है। और जो आपका यहाँ पे कह रहा है कि सबसे न्यूनतम वाला यानी कि निम्न वाला, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यूरोप, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन चौथा नंबर यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से उच्च गुणवत्ता वाली लौह अयस्क कौन सा है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा, जरा ध्यान दीजिएगा, चौथा नंबर का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मैग्नेटाइट। ये जो है लौह अयस्क है, इसमें काफ़ी ज़्यादा उच्च गुणवत्ता पाई जाती है, ठीक है। उच्च गुणवत्ता वाली लौह अयस्क में से एक हो जाता है, एक माना जाता है, जिसको कहा जाता है मैग्नेटाइट, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि विनिर्माण उद्योग किस कार्यकलाप से संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, द्वितीय क्रियाकलाप, ठीक है। याद रखिएगा विनिर्माण उद्योग जो है द्वितीय क्रियाकलाप से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर आपका बी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, पांच नंबर का बी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी एशिया की विशालतम मलिन बस्ती है। तो देखिए जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, विशालतम मलिन बस्ती है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, धारावी, ठीक है। याद रखिएगा धारावी जो है विश्व में यानी कि एशिया एशिया की जो है विशालतम मलिन बस्ती में से एक माना जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए धारावाही, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, कहता है कि भारत में महिलाओं के प्रवास का एक प्रमुख कारण होता है। तो महिलाओं के प्रवास का एक महत्वपूर्ण कारण क्या है, उसका हो जाएगा आपका right answer option number A हो जाएगा शादी, यानी कि मैरिज। ठीक है, मैरिज जो है वो सबसे महत्वपूर्ण यानी कि प्रमुख कारण में से एक माना जाता है भारत की महिलाओं के लिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ कहता है कि मृदा अपरदन का मुख्य कारण है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है चारों ऑप्शन यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा। पहला ऑप्शन दिया हुआ है वन विनाश, दूसरा दिया है पशु चारण, तीसरा है खनन। तो ये दोस्तों यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा तीनों, ये तीनों जो ऑप्शन है वो राइट है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, आपको बताना है ये हो जाएगा उपयुक्त सभी। ठीक है, इनमें से यदि एक आपका दिया जाएगा तो वो भी आपको वहाँ पे टिक लगा देना है। तो यहाँ पे जो है तीनों ऑप्शन जो है इसका राइट है, तो इसलिए यहाँ पे लिख देना आपको उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए कोडरमा झारखंड प्रसिद्ध है? तो दोस्तों झारखंड में जो है कोडरमा किस चीज के लिए यानी किस खनिज वस्तु के लिए जो है प्रसिद्ध हो, प्रसिद्ध है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका सी नंबर अभ्रक। दोस्तों आप झारखंड से हैं तो आपको पता होगा कि कोडरमा जो है अभ्रक के लिए सबसे प्रसिद्ध माना जाता है, सबसे प्रसिद्ध में से एक होता है, एक है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन जरा ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ कहता है दसवां नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल वर्षा का एक कारण है? तो दोस्तों अम्ल वर्षा का जो एक महत्वपूर्ण कारण, कारण है, प्रमुख कारण है, वो हो जाएगा आपका वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण के कारण ही अम्ल वर्षा होती है। जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे कई सारे बच्चे जो है जल प्रदूषण भर देते हैं, तो दोस्तों जल प्रदूषण आपका राइट आंसर नहीं होगा। इसका जो राइट आंसर है वो वायु प्रदूषण होगा। वायु प्रदूषण के कारण ही अम्ल वर्षा होती है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रुको और जाओ निश्चयवाद संकल्प संकल्पना किसने किसके द्वारा दी गई? जरा ध्यान दीजिएगा, रुको और जाओ निश्चयवाद संकल्पना किसके द्वारा दी गई थी? इसका जो आंसर होगा दोस्तों जरा ध्यान दीजिएगा, काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ग्रिफिथ टेलर। याद रखिएगा ग्रिफिथ टेलर। अगला क्वेश्चन है, कहता है कि मानव विकास की अवधारणा किस विद्वान की देन है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा डॉक्टर महबूब उल हक। याद रखिएगा doctor Mahbub ul Haq, option number A right answer आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जरा ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन तेरह नंबर कहता है कि डिगबोई तेल क्षेत्र स्थित है। डिगबोई तेल जो है किस क्षेत्र से स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा असम में। ठीक है, याद रखिएगा असम में जो है डिगबोई तेल क्षेत्र से स्थित है, तो असम में इसका राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि किस खनिज को तरल सोना भी कहा जाता है? तो जरा ध्यान दीजिए दोस्तों, ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है। पेट्रोलियम को जो है तरल सोना कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B petroleum. Petroleum को जो है तरल सोना कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, उद्योग जिनका प्रबंधन सरकार के हाथों में रहता है कहलाता है। जरा ध्यान दीजिएगा, पब्लिक सेक्टर इसको कहते हैं, पब्लिक सेक्टर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी जो हो जाएगा वो राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह नंबर का ऑप्शन नंबर बी, सार्वजनिक क्षेत्र के उद्योग। ठीक है, पब्लिक सेक्टर कहा जाता है इसको। यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, the industry which the managed by government is known as पब्लिक सेक्टर। पब्लिक सेक्टर जो है कहा जाता है सार्वजनिक क्षेत्र के आयोग, ठीक है, सॉरी उद्योग, आपको अच्छी तरह से याद याद कर लेना है। ऑप्शन नंबर बी जो है पंद्रह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कहता है निम्नलिखित में से कौन सा एक कुटीर उद्योग का उदाहरण है? तो जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कुटीर उद्योग का जो उदाहरण है वो प्रमुख होता है, वो ऑप्शन नंबर ए है रस्सियां बनाना, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा रस्सियां बनाना, ठीक है। इसको अच्छी तरह से अपने कॉपी में नोट कर लीजिए, हो सके तो इसको अच्छी तरह से रट लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इसी तरह से आपके बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आने वाले हैं और इसी तरह से आपको जो है टिक लगाना है, आपको मार्कशीट दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को चलते हैं। कहता है सत्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश का उच्चतम मानव विकास सूचांक है? जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है किस देश का जो है उच्चतम मानव विकास सूचांक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा नॉर्वे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा नॉर्वे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कहता कि शोर है, जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, शोर है तो शोर जो है काफी तरीके से होते हैं, अवांछित आवाज से होते हैं, क्रोध करना से होते हैं, तनाव का स्रोत होता है, तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, इसको आपको डी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। आप आवाज यहाँ पे आप तीनों में से किसी एक को भी लगाएंगे तो वो भी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा उपयुक्त सभी, ऑल ऑफ the above, ठीक है, ये हो जाएगा सभी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कहता है उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का साक्षरता दर क्या है? तो भारत का जो साक्षरता दर है वो हो जाएगा चौहत्तर परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार जो है भारत का साक्षरता दर जो है चौहत्तर परसेंट है, ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 20 नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा राज्य लौह अयस्क में सबसे धनी है? याद रखिएगा दोस्तों, लौह अयस्क में सबसे धनी राज्य जो है झारखंड पूरे भारत में, तो वो है उड़ीसा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए जो है राइट आंसर हो जाएगा। उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जहां पे लौह अयस्क सबसे अधिक पाया जाता है, यानी कि सबसे धनी राज्य माना जाता है। चलिए दोस्तों आगे की क्वेश्चन देखते हैं। आगे की क्वेश्चन आपका फिल इन ब्लैंक्स है, रिक्त स्थान को पूर्ति करने वाला है, तो उसको भी हम कवर करवा लेते हैं। तो इस दोस्तों इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों 21 नंबर क्वेश्चन आपका जो है पहला रिक्त स्थान दिया गया है। यहाँ पे पहला क्वेश्चन कह रहा है कि शिकार और संग्रह क्रिया है, तो शिकार और संग्रह जो है वो जो है प्राथमिक क्रिया है, ठीक है। Hunting and generating is primary activities, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, दो ऑप्शन दिया हुआ है प्राथमिक और द्वितीय, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राथमिक, ठीक है। 21 नंबर का आपका प्राथमिक वहां पे भरना है।
अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे जरा ध्यान दीजिएगा, कहता है डैश यानी कि रिक्त स्थान है, उसके बाद कहता है बस्तियां, सड़क, नदी या नहर के किनारे विकसित होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा रेखी, ठीक है, लाइनर, लाइनर होती है, ठीक है, याद रखिएगा लाइनर यानी कि रेखीय बस्तियां, सड़क, नदी या नहर के किनारे विकसित होती है, तो यहाँ पे आपको भरना है रेखी, याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पे क्या भरना है, रेखीय भरना है। अच्छ-, अच्छी तरह से इसको नोट कर लीजिए अपने कॉपी में। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि डैश और नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत का उदाहरण है, तो जरा ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे दो ऑप्शन दिया हुआ है, कोयला और हवा, तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा कोयला। यहाँ पे आपको कोयला भरना है, कोयला जो है और नवीकरणीय ऊर्जा के प्रमुख स्रोत में से एक है। जरा ध्यान दीजिएगा, कोयला जो है और नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, याद रखिएगा इसको अच्छी तरह से अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि मानव भूतल का उपज है, किसने कहा? जरा ध्यान दीजिएगा, मानव भूतल का उपज है किसने कहा? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा एलन चर्चिल स्पेल, ठीक है, एन एलन चर्चिल स्पेन, इसका राइट आंसर हो जाएगा एन एल चर्चिल स्पेल, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है पैंतीस, पच्चीस नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला यहाँ पे दिया गया है कि भारत में स्थानांतरित कृषि को डैश के नाम से भी जाना जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों झूम कृषि, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब स्थानांतरित कृषि याद रखिएगा, स्थानांतरित कृषि का मतलब हो गया अलग अलग जगह पर कृषि, यानी कि जिसको घूम घूम कर कृषि कहा जाता है, जिसको हम कहते हैं झूम कृषि, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा झूम कृषि, ठीक है, इसको अभी यहाँ पे भर देना है झूम कृषि। चलिए अगला क्वेश्चन है, कहता है कि बुशमैन जनजाति समूह कहाँ पाए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा अफ्रीका, याद रखिएगा इसका जो आंसर हो जाएगा राइट आंसर अफ्रीका में पाया जाता है। बुशमैन जनजाति समूह जो है अफ्रीका में पाए जाते हैं, ठीक है, अच्छी तरह से को भर लीजिए, नोट को नोट कर लीजिए अपने कॉपी में। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए 27 नंबर कहता है कि डैश उक्त किस्म का कच्चा लोहा है, उक्त किस्म का, जरा ध्यान दीजिएगा, उत्तम किस्म का सबसे अधिक यानी कि सर्वश्रेष्ठ किस्म का कच्चा लोहा जो है वो मैग्नेटाइट है। दोस्तों मैंने इसमें अभी तुरंत मैंने इसको बताया है मैग्नेटाइट है, ठीक है, इसको अच्छी तरह से यहाँ फिलिंग फिलिंग the blanks में भर देना है। मैग्नेटाइट जो है उत्तम किस्म का कच्चा लोहा है। तो दोस्तों आपने अभी तक जो है वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कीजिएगा, साथ में इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिल सके। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में और भी जो आपका मॉडल पेपर जारी किया गया है उसका भी Solution हम देंगे। इस दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि जैसे ही Solution वाली वीडियो आती है आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तब तक दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।